तो बहुत सारे fold phone तो देखो अभी launch हो चुक है लेकिन जो true flagship fold phone है with AI वो finally launch हुआ और देखो यहाँ पर रही बात unboxing experience को लेकर तो इसकी packaging designing में थोड़ी सी नहीं करी गई है और जैसे आप खोलोगे आपका phone और उसके बाद में paperwork और साथ में type C to type C cable और charger जो आपको अलग से बाय करना पड़ेगा वैसे यह phone 25 watt की charging को Mac support करेगा और हाँ मैंने काफीर time इसके साथ spend करा है और मैं बता सकता हूँ कि यस कितना ज्यादा true AI fold phone है जिसके अंदर हमको turns of चीज़े मिलती है और AI की जो शुरुआत मैं कह सकता हूँ जिसने करी थी और इस time जो और आगी चीज़े लेकर गया है वो सारा experience यहाँ पर हम लोग share करेंगे क्या-क्या AI चीज़े आई है और कितनी जादा helpful हो सकती है यह वाली AI चीज़े वो इस Samsung Galaxy Z Fold 6 के अंदर मैं आपको बताऊंगा एक-एक करके तो थबसे पहले तो इन्होंने लेको major upgrade यहाँ पर करा है सबसे पहली बात तो build quality को लेकर तो इसके जो side के edges से वो flat कर दिये है और boxy design थोड़ा सा कैर के निकल करा है और जो build quality में जो armor material है वो भी यहाँ पर अच्छा use करा गया है जिसकी वैसे इसकी build quality और ज़्यादा strong हो सके और इसके अंदर dual rail hinge है जो basically और ज़्यादा steady है और जो इसको strong तरीके से hold करने वाला काम है वो इसके अंदर definitely बहुत ज़्यादा improve किया गया है और जो ये matte type का finish यहाँ पर है ये जो color भी है वो भी काफी ज़्यादा अच्छा है और side में जो aluminum armor है वो और ज़्यादा strong material के साथ में आता है तो ये जो armor aluminum frame है ये आपको scratch proof और साथ में drop proof देखने मिल रहा है और even जो display पे जो crease थी पहले वो और ज़्यादा यहाँ पर कम हो चुकी है और साथ में इसकी जो display की protection है वो और ज़्यादा enhance हो चुकी है उसके बड़ा major change तो इसकी weight में भी है पिछले साल के fold से ये काफी ज़्यादा हलका भी हो चुका है और इसकी जो main cover display है इसको last year से और थोड़ा सा wider किया गया है last year 6.2 inches आता था इस बार 6.3 inches पे देखने मिलता है और एक चीज है कि ये जो display है आपके one-handed काम है आराम से करवा देती है और last year का fold 5 आता था IPX 8 की rating के साथ में बढ़ ये इस बार IPX 48 के साथ में मिल रहा है basically ये इस बार dust proof भी है और जैसे आप suppose इसे pocket से निकालते हो तो जैसे इसकी hinges की gaps वगएरा भी है वहाँ से भी कुछ dust pass नहीं होता तो वो भी एक plus point हो चुका है डिस्प्लेइ पर एक्स्टा layer of protection एड़ करीगी जिसकी वैसे इसका foldable वाला बात चीट है वह और ज्यादा durable हो चुका है अभी इसके बहुत सारे जो interesting AI features आया वह हम लोग एक ये करके देखते है सबसे पहले इसके अंदर interpreter mode आया हुआ है तो basically देखो इसका simple काम क्या है आप जो language में बात करना चाहते हैं सबको सामने आला Korean है या फिर other को English language में है तो आपको conversation करनी है उसे तो आप फोन के अंदर type करके और इसकी cover display पर वो पूरी conversation देख सकता है और जब वो answer करेगा तो आपने जो बोला है वो सामने आला को translate होके दिखेगा और सुनाई भी देगा और even जब वो सामने आला बोलेगा तब आपको Hindi language में भी सुनने मिल जाएगा और multiple सारी language support देखने मिलती है जिसकी वज़े से ये जो mode है बहुत ज़ादा लोगों के काम में आ सकता है फिर दूसरा यहाँ पर आपको composer मिलता है जो बेसिकली अगर आपको ऐसे समझ लो mail लिखना चाहते हो किसी को जहाँ पर अगर किसी को project के बारे बताना है upcoming project यह है और हमको किस तरीके से लेके जाना है तो वो सारा conversation आपको सिंपल में डाल दो गया तो वो mail पूरा उस तरीके से write हो के आ जाएगा और सामने हो लोगों आप फिर उस तरीके से mail वगेरा डाल सकते है और शास करके social media पर तो यह बहुत जादा काम का है इनकेस Twitter पे आपको कुछ ऐसा समझ रहा है कि क्या बात करनी है कैसे अगर लेके जाना है किसी topic को लेकर ऐसा बता सकते हो कि Z Fold 6 IO market में काफी interesting pricing पर है और best AI fold phone के साथ में आता है और जिसकी वज़े से आप है ना caption है ना वो पूरा लेकर tweet कर सकते हो अलग-अलग tone के हिसाब से और अभी तो इस बार इन्होंने क्या किया है PDF पे भी आप है और ले देख सकते हो basically वहाँ पर अगर आपको PDF पूरा summarize करवाना है कि अगर suppose 20 पने का PDF है पूरा summarize करके कुछ एक paragraph में समझना है तो वो कर सकते हो even अगर translate करवाना चाहते हो तो वो सारा option भी available है और इस बार तो जो maths की equation है ना वो तक भी हाँ पर यह solve कर सकते है और circle to search था ही जो पहले हमको मिलता था और वो इस बार भी है बट इस बार इन्नों ने फोड़ा सा और इसको enhance कर दिया है तो अगर आपके सामने suppose को ऐसा board या कुछ है जिस पर तीन language अलग-अलग है एक साथ में ही तीनों language को translate कर सकता है और इसके साथ अलग-अलग covers भी आते है तो मेरे पास S-pen वाला cover है तो basically वहाँ पर मैं पूरा use कर सकता हूँ जो में से sketch करना है, कुछ करना है, notes बनाने वो सब benefit है और इतने सारी जो AI वाली बातचीत होती है तो वहाँ पर जो data privacy होती है न वो भी आप ensure रह सकते हो क्योंकि जो पूरा data है न आपके on device पर ही रहता है ताकि आपका बाहर कोई ऐसा problem create ना हो और साथ में इस बार क्या किया है जो Samsung की note application है उसके अंदर अगर आपको suppose किसी की meeting है तो वहाँ पर आप रिकॉर्डिंग कर सकते हो और अगर वहाँ पर suppose कोई lecture चल रहा है या फिर आप कोई interview ले रहे हो तो वहाँ पर पूरा interview आप एना transcript कर सकते हो इवेन अगर आपको language में मतलब अलग translate करना है तो वो भी कर पा होगे और साथ में summarize करना है तो वो option भी available है मतलब वो बहुत जादा interesting लगा मुझे for example अगर आप समझ लो एक ऐसी मेरी फोटो है तो यहाँ पर मुझे समझ लो एक hat add करनी है या फिर hairstyle change करनी है तो मैं एक बाद normal सी drawing करूँगा कोई ऐसा expert वाली drawing नहीं करूँगा और वहाँ पर जैसे ही मैं generative करूँगा न तो basically वहाँ पर पूरा must ऐसा लगेगा ही नहीं कि भाई मतलब यह add-on करेगे realistic पूरा यहाँ पर यह generative निकाल के लेता है AI वाला बादचीद यहाँ पर काम आता है और यह जो सारी चीज़ है आप existing photo पे भी कर सकते हैं या फिर कोई ऐसी photo है जहाँ पर कोई photo frame नहीं है यहाँ पर कोई object नहीं है तो आप वहाँ पर एक normally draw कर लो और example वो fish हो सकता है rabbit, dog या कुछ भी बतलब ऐसे simple बच्पन वाली जो drawing होती है न वो कर लेना तो आपके सामने वो पूरा realistic सामने आ जाता है और इसे कहते हैं यहाँ पर sketch to image और आप चाहे इसे S Pen से कर लो या फिर आप अपने finger से भी कर सकते हो देखो कैसा यह जो सारे feature है न आपको other other platform पे बहुत सारी जगा मिल जाएंगे लेकिन यहाँ पर Samsung ने क्या किया है यह सारी चीज़े आपके एक तो phone में लाके दे दी और जितना simple हो सके हर एक बंदा use कर सके उस हिसाब से इन्होंने करिए मतलब ऐसा ने कि drawing एकदम perfect होने चाहिए और सब कुछ एकदम तगड़ा होने चीज़े तभी कुछ अच्छा बनके आएगा नहीं यहाँ पर यह चीज़े उन्होंने एकदम basic रखी मतलब हर को यह ऐसा use कर सके तो उस हिसाब से Samsung ने implement करा है AI को लेकर अब दूसरी चीज़े यहाँ पर ऐसी है कि आपके सामने इतना अच्छा option यहाँ फिर इतनी अच्छी drawing निकल कर आती है आपको लगया को नहीं कि भाई यह मैंने बनाई इतनी अच्छी coloring और वगयरा तो इस तरीके की चीज़े हो सकती है और यह जो सारी चीज़े ना ना भाई वो बहुत जादा next level है फिर यहाँ पर एक portrait studio option आता है तो basically उस पर क्या होगा जब आप वहाँ पर उसे option को select करोगे तो आपकी face की sketch 3D type की बना के देदेगा जैसी भी आपको चाहिए और यह जो on करने के बाद है बहुत सारे लोग अपनी profile photo और पता नहीं कहां-कहां इसे use कर सकते है तो यह सारे जो AI features आपको इसमें मिलते ही है और वही पर अगर बात करोगे बैटरी को लेकर तो यह phone 4400 damage की बैटरी लेकर आता है और 25W की charging को इस support भी करेगा बाकी अगर आप देखो gamer भाई लोग हो तो मेरा काम तो बताना जरूरी है यह phone smooth पर 90fps unlock करके देता है मैंने इसकी buddy screen पर gameplay करके देखा है और 4 finger gameplay बहुत अच्छे से हो जाता है जिनको भी gaming करने का बन हो तो बाकी जो experience यहाँ पर आया था ना भाई काफी जादा interesting था 90fps अच्छे से unlock भी करके देता है और अच्छी तरीके से stable gaming भी करवा देता है और gyroscope की performance भी काफी अच्छी आ जाती है और VC chamber cooling की वज़े से hitting भी बहुत अच्छी तरीके से controlled रहती है और gaming में एक और interesting चीज आती है इस phone के अंदर वो है ray tracing और वो भी इस बार यहाँ पर next level तक perform कर दिया गया है अब ray tracing से देखो simple समझ लो होता यह है कि जो game में reflections होते हैं, shadows रहते हैं वो realistic और जादा अच्छे देखने मिलते हैं और device के भी support करना चीए तो यहाँ पर यह जो phone है, ray tracing में काफी next level तक perform करता है बाकी 5G bands की बहुत सारे numbers, NFC वगेरा सब कुछ आपको मिलता है और size mounted fingerprints के अंदर है और अच्छी तरेके से सब कुछ unlock करके देता है और साथ में जो Samsung की security feature जैसे की knock security उस तरेके की चीज़े भी यहाँ पर मिलती है और साथ में आपको DEX support भी मिल जाता है, Samsung DEX जो आता है basically बाकी जो cover display हो गई और आप inner display हो गई उसकी size भी यहाँ पर काफी अच्छी है बाई वो बहुत जादा eye pleasing लगते हैं, colors बगेरा बहुत अच्छे से आते हैं और साथ में जो speaker का output है वो last year से जैसा ही है बर थोड़ा सा है improve जैसे की bassy बगेरा कर दिया गए और साथ में जो display protection है वो gorilla glass victus 2 आती है जो की बहुत जादा strong है और देखो यहाँ पर यह phone 7 साल की OS update promise कर रहा है जो की बहुत जादा next level है और साथ में 1UI 6.1 है तो software experience भी काफी अच्छा है no bloatware, always on display और तरह जारे की सारी चीज़ा यहाँ पर मिलती है जो की यह software experience पर और जादा improve जैसे कर आपको multitasking करनी है तो आप multiple application खोल सकते हो at a time पर और जो word file हो गई या फिर excel file हो गई उनको access करना cover screen पर बहुत जादा अच्छा रहता है और even बहुत जादा practical भी है और दूसरी चीज़ अगर जो लोग trading करते हैं उनके लिए भी बहुत जादा practical है और साथ में इनका flex mode है वो भी आता ही आता है जहाँ पर आप फोर इस तरीके से रखे आप अपना पूरा video experience देख सकते हो नीचे controller वगर आ जाते हैं साथ में यही चीज़ आपको cameras में भी देखने मिलते हैं बागी देखो camera की जो number है last year जैसे थे वही same as it is देखने मिलते हैं और जहाँ पर इसके photo के experience अगर मैं बता दूँगा बहुत सारी photo हमनों tryout करी है main camera हो गया, portrait हो गया, ultra wide हो गई, zoom वाले photos हो गई, low light के अंदर सारी photos हो गई बहुत सारी हमनों tryout करके देखे और fold phone पर काफी best experience से निकालता है of course अगर आपको best photo experience भी चाहिए है तो वो इनी के पास है S24 Ultra के अंदर मिल जाता है पट अगर आपको fold phone के अंदर तगड़ा experience यह photos को लेकर, videos को भी लेकर जहाँ आपर यह 8K 30FS तकी वीडियो निकाल लेते हैं अगर आपको best experience वाली photo इस पर मिल जाती है जहाँ पर अगर आपको लगता है कि selfie आपको लगता है कि inner display से better जो outer cameras है वहाँ पर हम लोग जादा लेना पसंद करते हैं तो इसकी cover screen पर आप preview लेकर properly photo भी रे सकते हो तो basically camera experience इस phone पर एकड़म complete next level मिलता है तो भाई ये सारी चीज़े इस Samsung Galaxy Z Fold 6 के अंदर देखने मिलती है hope so जितना मैंने detail में बताने के कोशिश कर रहा था सब कुछ मैंने बता दिया बट in case अगर आपको लगता है कि और सारी चीज़े आपको जाननी है जो miss out हो गए रहेगी या फिर AI में आप कौन सा best feature यूज़ करते हो वो comment में जरूर पूछ लेना बागी देखो इस phone पे आना काफी जादा interesting offers भी है जब आप इसे लेने जाओगे अभी तो 1,65,000 से इसका base variant चलो हो जाएगा और ये 1 TV तक चला गया है और दूसरी बात यहाँ पर अगर आप Samsung अपग्रेड करते हो तो वहाँ पर आपको extra benefits देखने मिलते है 15,000 तक का और इस पर अना आपको Samsung Care Plus भी मिल जाती है जो पहले 15,000 के around आती थी बड़ अभी आपको ये 999 के अंदर मिल जाएगी HDFC के card discount पर आप 8,000 तक का भी off ले सकते हो और साथ में जो watch ultra अभी आई हुई है Samsung की उसके उपर भी आप bundle offer मिलता है जहाँ पर आपको 18,000 तक का benefit मिल जाएगा और इसके जो Samsung Galaxy Buds 3 Pro आये हुए है या फिर watch ultra हो गई या फिर flip 6 हो गया इनका भी आपको कोई review अलग से देखना है डेटेल के अंदर खास करके watch और birds का तो मुझे comment में ज़रू शेयर कर देना बाकी यहाँ पर एक interesting वीडियो है आप जाके check out कर सकते हो मिलते हैं next वीडियो में अभी गले take care बाई